हेलो नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में कुछ इस पकार से जसने इदे मिलाद उन नभी के लिए ग्रूप पोस्टर बनाना सिखेगे तो वीडियो को शुरू से लेके अन्द तक आप लोग देखते रहिए ताके आप लोग भी इस पकार से जसने इदे मिलाद उन नभी के लिए ग्रूप पोस्टर बना सको दोस्तो इस पोस्टर को बनाने के लिए जो PLP फाइल यूज हुआ है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप लोग वहाँ जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो लेकिन उसमें एक पास्वर लगा हुआ है जो इस वीडियो में आप लोग को तीन इस टेप में मिल जाएगा दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ के अगर आप लोग ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा दोस्तो पोस्टर बनाने के लिए पिक्चलेव एप्लिकेशन की जरुएत परती है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप लोग महां जाके इसे अपको डाउनलोड कर सकते हो तो दोस्तो पोस्टर बनाने के लिए पिक्चलेव एप्लिकेशन को ऊपन कर लेते हैं एप्लिकेशन को ऊपन करते ही कुछी इस तरह का इंटरफेस हमारे स्क्रीन पर आ जाएगा यहां पे new text को हम लोग delete कर देगे उसके बाद rise site corner में उपर के side पे 3. के निसान पे क्लिक करेगे नीचे scroll करके open plp file पे double click करेगे यहां पे plp पे क्लिक करेगे यहां arrow के निसान पे क्लिक करेगे और जहां भी हमने file को download करके save करके रखा हुआ है वहां से हम लोग file को open कर लेगे यहां पे just need email plp पे क्लिक करेगे open and add पे क्लिक करेगे यहां पे ok कर देगे उसके बाद back हो जाएगे तो दोस्तो इस पकार से हमारा plp file open हो जाएगा अब इस plp file में हमको जो भी change करना है वह change करके हम लोग अपना group poster तयार करेगे इसके लिए plus के बगल में जो icon बना है वहां पे क्लिक करेगे और जहां भी हमको change करना है उससे delete करके या edit करके हम लोग change कर सकते है तो दोस्तो देख सकते हैं यहां पे मैंने कुछ photo png लगा रखा है दोस्तो अगर आप लोग को यह photo png पसंद नहीं तो इससे delete कर सकते हो और इसकी जगा नई photo png एड कर सकते हो इसके लिए plus के बगल में जो icon बना है वहां पे क्लिक करेगे और जहां भी यह photo png है वहां पे delete वाले icon पे क्लिक करके इसको delete कर देगे उसके बाद plus वाले icon पे क्लिक करेगे from gallery में चले जाएगे और नई photo png यहां पे add कर देगे अब दोस्तो यहां पे देख सकते हो मैंने लिखा हुआ है आप सभी देश्वासियों को इदे मिलाद उन नभी की तहे दिल से मुबारक बात दोस्तो इदे मिलाद जो लिखा हुआ है ओ डीजी font है तो अगर आप लोग के पास इसे भी बनिया कोई font है तो उसे use कर सकते हो या फिर इसे रेने दे सकते हो अब दोस्तो यहां पे देख सकते हो मैंने पते में अपने गाउं का नाम लिखा हुआ है दोस्तो यहां पे पता में आप अपना एड्रेस अपडेट कर सकते हैं इसके लिए प्लस के बगल में जो आइकोन बना है वहां पे क्लिक करेगे और जहां भी पता लिखा हुआ है वहां पे हम लोग पैंसिल का आइकोन पे क्लिक करेगे pencil का icon पे click करेगे और अपना address update करके ok कर देगे अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैंने group frame लगा रखा है साथी यहाँ पे नाम लिखा है तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग अपना photo page अपने परिवार वालों को आपने घर वाले को यापने गाओं के लोगों का photo page एड़ करके आप लोग अपना group poster तयार कर सकते हो साथी उनका नाम भी यहाँ लिख सकते हो इसके लिए plus के बगल में जो icon वहाँ पे click करेगे और जिस photo page को change करना है उस frame को हम लोग unlock कर देगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पे उस frame पे click करेगे उसके बाद यहाँ पे बीच वाले icon पे click करेगे नीचे scroll करके texture वाले icon पे click करेगे यहाँ पे delete वाले icon पे click करेगे उसके बाद gallery वाले icon पे click करेगे और जहाँ भी हमने photo page शेव करके रखा हुआ है वहाँ से हम लोग photo page को select कर लेगे दोस्तों यहाँ से मैं यह वाली photo page ले ले रहा हूँ उसके बाद दोस्तों यहाँ पे यह वाले icon पे click करके इसको उतना select कर लेगे जितना भी हमें चाहिए उसके बाद दोस्तों okay कर देगे तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक फोटो पेंजी को एक्जेस कर दिया है उसी पकार से दोस्तों आप लोग बाकी की फोटो पेंजी एड़ करके अपना ग्रूप पोस्टर तयार कर सकते हो अब दोस्तों इस poster को हम लोग gallery में कैसे save करें इसके लिए share वाले icon पे click करेंगे image format में jpg या png select करेंगे quality dimension में ultra select करेंगे और save to gallery पे click कर देगे दोस्तों इस पकार से हमारा poster gallery में save हो जाएगा दोस्तों इसी पकार से आप लोग को किसी festival का या अपने swap का banner बनवाना है तो comment करके बता दीजेगा मैं उस पर वीडियो बना दूँगा जिससे आपनो mobile से ही poster बना सको दोस्तों वीडियो अगर आप लोग को अच्छी लगिए तो वीडियो को कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना जय हिन जय भारत